गुड मॉर्निंग बच्चों। आज के वीडियो में हम लोग जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित shradha Manu शीर्षक से अगले पद्यांश पर आधारित प्रश्नोत्तर देखेंगे। पद्यांश देखो दिया गया है, तपस्वी क्यों इतने हो क्लांत, वेदना का यह कैसा वेग, आ तुम कितने हुए हताश, बताओ यह कैसा उद्वेग। दुख की पिछली रजनी बीच, विकसता सुख का नवल प्रभात, एक पर्दा यह झीना नील, छिपाए है जिसमें सुख गात। अब इस पर आधारित प्रश्नोत्तर हम देखेंगे। नीचे देखो संकेत पड़ा हुआ है, तपस्वी क्यों डाट डाट करके सुख गात। इस पर आधारित पांच प्रश्न दिए गए हैं। उपर्युक्त पंक्तियों के कवि एवं शीर्षक का नाम लिखो। दूसरा क्वेश्चन है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है, मन किससे हताश हो गए थे। चौथा क्वेश्चन है, रजनी शब्द के दो पर्यायवाची शब्द लिखो। और पांचवा क्वेश्चन है, उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। तो इसमें पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कवि और शीर्षक का नाम। तो हम उत्तर में हेडिंग डालेंगे कवि का नाम जयशंकर प्रसाद और शीर्षक का नाम shradha Manu. उसके बाद दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है रेखांकित अंश की व्याख्या। तो हम लोग रेखांकित अंश की व्याख्या कर देंगे। shradha Manu से कहती है कि हे तपस्वी, तुम इतने दुखी क्यों हो, तुम्हारे अंदर यह वेदना क्यों दिखाई दे रही है, तुम इतने निराश क्यों हो, मुझे बताओ कि तुम इतने घबराए हुए और व्याकुल क्यों हो। ये आपके ऊपर वाली दो पंक्तियों की व्याख्या हो गई। अब हम लोग तीसरा क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि मन किससे हताश हो गए थे। इसका उत्तर हम दे देंगे, मनु अपने गृहस्थ और सांसारिक जीवन से हताश थे। चौथा क्वेश्चन कह रहा है रजनी शब्द के दो पर्यायवाची शब्द लिखो। तो उत्तर में हम रजनी, रजनी मीन्स होता है रात, तो इसका पर्यायवाची लिख देंगे रात, निशा, निशाचरी, ये सब रात के पर्यायवाची हो गए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। तो हम उत्तर बता देंगे उपर्युक्त पंक्तियों में रूपक अलंकार है। इस तरह से इस पद्य पर आधारित पांचों प्रश्न और उनके उत्तर हो गए। धन्यवाद बच्चों।